Uttar Pradesh B J P के नेताओं को जिस घड़ी का इंतजार था वो घड़ी आखिर आज आ गई है। योगी मंत्रिमंडल का बहुप्रतीक्षित विस्तार आज शाम को राजभवन में होने जा रहा है। योगी मंत्रिमंडल में साठ मंत्रियों की जगह है, जिसमें से चौवन फिलहाल काम कर रहे हैं, यानी कि कम से कम छह मंत्री आज और इंडक्ट किए जाएंगे। भारतीय जनता पार्टी की कोशिश है कि दलित, ब्राह्मण और ओ बी सी समाज के लोगों को इस मंत्रिमंडल विस्तार में प्रतिनिधित्व दिया जाए। कुछ आदिवासी समाज के भी लोग हैं जिनको आज के मंत्रिमंडल विस्तार में जगह मिलने की संभावनाएं जताई जा रही हैं। सबसे बड़ा नाम jitin prasad का है, जो ब्राह्मण चेहरे हैं। अभी हाल ही में कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में वो शामिल हुए हैं, उनको मंत्री बनाया जा सकता है। इसके अलावा baby rani maurya जो जाटव समाज से हैं, यानी कि मायावती की जो बिरादरी है वो उसकी नेता हैं, उनको मंत्रिमंडल में जगह मिल सकती है। हाल ही में उनको उत्तर उत्तराखंड के राज्यपाल के पद से मुक्त कराकर बीजेपी दोबारा से इनको ज्वाइन कराया गया है। इसके अलावा छत्रपाल गंगवार का नाम आ रहा है। अभी हाल ही में संतोष गंगवार जो केंद्र कैबिनेट में मंत्री थे उनको हटाया गया था और उनकी जगह पर गंगवार यानी कि कुर्मी बिरादरी के किसी व्यक्ति को लाया जाना ज़रूरी था, वो बीजेपी करने जा रही है। इसके अलावा कुछ और दलित समाज के लोग हैं जिसमें धर्मवीर प्रजापति और दिनेश खटिक हैं, उनके नाम भी चल रहे हैं। चार एम एल सीज़ की भी जगह उत्तर प्रदेश में विधान परिषद में खाली है, जिसको बहुत दिनों से इंतज़ार किया जा रहा था कि इसको भरा जाना है। आज राज्यपाल पहुंच रही हैं गुजरात से लखनऊ और मंत्रिमंडल विस्तार के साथ साथ उम्मीद की जा रही है कि वो चार नॉमिनेशन एम एल सीज़ के भी वो कर देंगी। तो आज का दिन उत्तर प्रदेश की सियासत में काफ़ी अहम माना जा रहा है। हालांकि इन मंत्रियों के पास अपने विभाग के लिए काम करने का समय तो ज़्यादा नहीं होगा, क्योंकि आने वाले कुछ ही महीनों में आचार संहिता लग जाएगी और फिर इलेक्शन भी अगले साल की शुरुआत में होने हैं। लेकिन फिर भी बीजेपी की ये सियासी कोशिश है कि दलित, ब्राह्मण और ओ बी सी समाज के लोगों को ये जताया जाए कि वो उनकी बहुत चिंता करती है और इसीलिए मंत्रिमंडल विस्तार में उनको तवज्जो दी गई है। Vivek Tiwari, news India, Lucknow.